नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। आज हम यहाँ पर देखने वाले हैं वो हो जाता है तुम्हारा हिस्ट्री का ये सेकंड सेमेस्टर वालों के लिए, ठीक है। हिस्ट्री का सेकंड सेमेस्टर वालों के लिए यहाँ पर स्टार्ट कर रहे हैं। बहुत ही कम समय में आपको क्या करेंगे, पूरा की पूरा हम कवर करवा देंगे, ठीक है। जो आपके एग्जाम में आने वाले हैं क्वेश्चन, भाई हम तो यहाँ पर पढ़ाने की बात करते हैं तो हम भाई पूरा ही पढ़ाएंगे, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो दे रखे हैं उसमें से जो आपको अच्छे लगे वो देख सकते हो। एक बार सारे के सारे देख जरूर लीजिएगा, ठीक है। एक बार क्या है जो यहाँ पर हम लेक्चर लेंगे सारे के सारे देख जरूर लीजिएगा। और जिस किसी को लेक्चर अच्छा लगे तो क्या करना है, लाइक शेयर सब्सक्राइब दबाकर ठोकना है, ठीक है। तो बढ़ते हैं फटाफट। जैसे कि आपका दे रखा है, आज हम देखने वाले हैं BA प्रथम वर्ष वालों के। प्रथम वर्ष वालों के यहां पर सेमेस्टर सेमेस्टर कौन सा हो जाएगा, सेकंड सेमेस्टर अपना रहने वाला। बात करते हैं हिस्ट्री, इतिहास, ठीक है, भारत का मध्यकालीन इतिहास। क्या देखेंगे भाई, भारत का मध्यकालीन इतिहास देखने वाले हैं 1206 से लेकर सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी तक, ठीक है, जिसमें आपको हिस्ट्री ऑफ, ठीक है, मेडिवल इंडिया, ठीक है भाई। फटाफट बढ़ते हैं अब हम यहां पर जो पहला हमारा क्वेश्चन दे रखा है, पहला क्वेश्चन कौन सा है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है भाई आपके एग्जाम में। जो फर्स्ट क्वेश्चन दे रखा है ये वाला सामने आपके है, यह क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और इस क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे प्रकार से पढ़ना है हमें, ठीक है, याद करते हुए चलना है पूरा की पूरा क्वेश्चन। सही दिख रहा है ना, बिल्कुल आराम से आपको दिखता होगा। तो क्वेश्चन पहला जो है किस किस प्रकार से आपके लिए एग्जाम में देखने को मिल सकता है, तो यहां पर बात करते हैं उसी की पहले। तो क्वेश्चन नंबर वन ही है, वो कह रहा है कुतुबुद्दीन ऐबक भारत में तुर्की साम्राज्य का संस्थापक था। जो कुतुबुद्दीन ऐबक था वो क्या था, एक तुर्की साम्राज्य संस्थापक था। इसके बारे में आपको क्या करना है, विवेचना करना है। या यही क्वेश्चन आपको इस प्रकार से भी देखने को मिल सकता है कि कुतुबुद्दीन ऐबक के कार्यों का मूल्यांकन कीजिए, कि कुतुबुद्दीन के ऐबक ने कौन कौन से कार्य किए उनके बारे में आपको बताना है। या क्वेश्चन इसी प्रकार से एक ही क्वेश्चन है, ये बन सकता है कुतुबुद्दीन ऐबक की जीवनी, उसके जीवन परिचय के बारे में तथा उपलब्धियों का वर्णन करना है, ठीक है। यह क्वेश्चन यह देखने को मिल सकता है। या आपको क्वेश्चन इस प्रकार से बन सकता है कि कुतुबुद्दीन ऐबक भारत में तुर्की शासन का संस्थापक था, इसकी विवेचना कीजिए। या आपको क्वेश्चन इस प्रकार से भी देखने को मिल सकता है कि एक सुल्तान के रूप में कुतुबुद्दीन ऐबक का मूल्यांकन कीजिए, ठीक है भाई। तो आपको जो यहां पर ये पढ़ोगे, ठीक है, ये आपको क्या करेगा, आगे फ्यूचर में बहुत ही काम आने वाला है, ठीक है, क्योंकि आप कंपटीशन की कोचिंग करना ही करना है, है ना, तो कंपटीशन में आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगा ये, अगर आप यहां पर थोड़ा सा उनका अच्छे प्रकार से जो बुक है आपकी BA की, ठीक है, वो अच्छे प्रकार से पढ़ लेते हो तब। तो हम इसीलिए आपके लिए क्या करेंगे, पूरा की पूरा सिलेबस तैयार करा देंगे, ठीक है। यहाँ पर तो बात करते हैं, क्वेश्चन कह रहा है अपना, क्वेश्चन तो देख लिया, अब क्या हो जाएगा उत्तर, क्या हो जाएगा भाई, उत्तर हमें पढ़ाना है। तो उत्तर हम देखेंगे, सबसे पहले हमने क्या डाल दिया, उत्तर डाल दिया। अब हम यहां पर क्या देखने वाले हैं।
कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में कुछ पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले क्या लिखेंगे, कुतुबुद्दीन ऐबक। ऊपर लिख देंगे यहाँ पर हेडिंग जो हमारी पड़ेगी कौन सी, कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है। अब बढ़ेंगे आगे की ओर। तो कह रहे हैं मुसलमानों में गुलाम प्रथा का प्रचलन प्राचीन काल से ही चला आ रहा था। जो गुलाम प्रथा होती है उसका प्रचलन मुसलमानों में क्या है, प्राचीन काल से ही चला आ रहा था। मतलब जो गुलाम लोग होते हैं उनके बारे में क्या है, जो मुसलमान लोग होते हैं वो अच्छा समझते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब प्रचलन जो था वो चला आ रहा था। इस्लाम धर्म एक कैसा था, लोकतांत्रिक धर्म है। कैसा है भाई, लोकतांत्रिक धर्म है और उसमें ऊंच नीच का कोई भेदभाव नहीं होता। हाँ, ये बात कुछ आपको देखने को मिल जाती है, ठीक है। जहाँ अगर आपके आसपास रहते होंगे उन लोगों में ऊंच नीच का भेदभाव नहीं होता है, मगर जो और जातियां हैं जैसे हिंदू हैं, ठीक है, सिख, ईसाई, उनमें वो क्या करते हैं, भेदभाव करते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, अतः गुलामों को हीन दृष्टि से नहीं देखा जाता था। मुसलमान लोग जो थे वो गुलामों को क्या करते थे, हीन दृष्टि से नहीं देखा करते थे। योग्य तथा प्रतिभावान गुलामों को उच्च राजकीय तथा सैनिक पदों पर नियुक्त कर दिया जाता था। जो गुलाम होते थे, ठीक है, अगर वह इस योग्य होते थे कि भाई उनको ये जो पद है इनके लायक है, ठीक है, अगर यह जो गुलाम है इसके लायक है, इसमें इतनी नॉलेज है, तो हम क्या करेंगे, इसे वह पद दे देंगे, ठीक है। तो वही बात यहां पर हो जाती है, मुसलमान उन्हें नियुक्त कर देते थे। ये गुलाम बड़े स्वाभाविक भी होते थे। गुलाम कैसे होते थे, सॉरी, स्वामी स्वा, स्वामी भक्त, मतलब जो गुलाम होते थे वो कैसे होते थे, बहुत ही स्वामी भक्त होते थे। मतलब जो उनका राजा होता था, ठीक है, उसको बहुत ही वह मानते थे। अतः शासकों के विश्वास पात्र भी हो जाया करते थे। जो शासक होते हैं, वहां के राजा होते हैं, उसके क्या हो जाते थे, विश्वास पात्र। मतलब राजा जो था वह गुलामों पर विश्वास कर सकता था, इस प्रकार से वह अपना व्यवहार रखते थे। फिर इसी प्रकार गुलामों के लिए राजकोष के तथा सैनिक पदों का ही द्वार नहीं खुला था, वरन वे अपनी योग्यता और प्रतिभा के बल पर राजपद, ठीक है, पद होगा यहां पर, राजपद को भी प्राप्त कर लेते थे। अगर उनकी योग्यता इतनी है कि वे राजा बनने के लायक हैं तो वह राजा का पद भी उन्हें मिल जाता था, ठीक है। तो इस प्रकार से यहां पर गुलामों के बारे में कुछ दे रखा है और मुसलमानों के बारे में कुछ नॉलेज यहां पर दे रखी है, ठीक है। जो आपको पहले इस क्वेश्चन में थोड़ा सा नॉलेज हो जाती है कि हाँ, गुलाम जो थे, मुसलमान जो लोग थे वो गुलामों पर इतना विश्वास करते थे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट रखा है, मोहम्मद गौरी के पास अनेक स्वभाव स्वामी भक्त गुलाम थे। अब मोहम्मद गौरी कौन है? मोहम्मद गौरी अपना हो जाता है एक मुसलमान। कौन हो जाता है भाई? मुसलमान। अब इसका गुलाम कौन है? देखो इसके पास कितने थे? तो आप भी स्वामी भक्त बहुत सारे कह रहे हैं, अनेक गुलाम थे इसके पास। किसके? मोहम्मद गौरी के पास। उसके बाद कुतुबुद्दीन ऐबक उसका सर्वाधिक विश्वास पात्र और साहसी गुलाम था। कैसा? विश्वास था तो था ही, और कैसा था? साहसी गुलाम भी था। गौरी ने जितनी विजय प्राप्त की उनमें ऐबक का अत्यधिक योगदान रहा था। मोहम्मद गौरी ने जितनी विजय प्राप्त की थी उसमें साथ किसने दिया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। किसने दिया था भाई? कुतुबुद्दीन ऐबक ने साथ दिया था। जब भी गौरी भारत में विजय प्राप्त करने के पश्चात गजनी लौटता था, कहां? देखो जब जब भी गौरी भारत में विजय प्राप्त करता है, कहां पर? भारत में, भारत में विजय प्राप्त करता है तथा गजनी लौट जाता था, अफगानिस्तान में है जो, ठीक है, गजनी लौट जाता था तो अपनी विजय संगठन का कार्य किसको सौंप देता था? कुतुबुद्दीन ऐबक को ही सौंप जाता था। भारत में कौन कार्य संभाल रहा है? कुतुबुद्दीन ऐबक। गजनी में कौन चला गया? मोहम्मद गौरी, ठीक है, सौंप जाता था। अतः जब गौरी का स्वर्गवास हो गया तो उसके कोई संतान ना थी। जो मोहम्मद गौरी था उसकी कोई भी संतान नहीं थी। होने के कारण उसका साम्राज्य चार तुर्को गुलामों में विभाजित हो गया। कितने भागों में? चार तुर्की गुलामों में विभाजित हो गया था, किया गया, ठीक है। फिर कह रहा है कुतुबुद्दीन ऐबक को भारत का सुल्तान घोषित किया गया, क्योंकि भारत में ही तो ये रह रहा है। कहां पर? भारत में। तो भारत का सुल्तान कौन बन गया? कुतुबुद्दीन ऐबक बन गया। 25 जून 1206 ईस्वी को लाहौर में उसका राज्याभिषेक हुआ। तो क्वेश्चन बन सकता है कि भाई कुतुबुद्दीन ऐबक का राज्याभिषेक कहां हुआ था? एमसी के क्वेश्चन आपके यहां पर मिल सकता है देखने के लिए, ठीक है। तो कहां हुआ था भाई? लाहौर में हुआ था। कहां पर? लाहौर में। मोहम्मद गौरी का, मोहम्मद गौरी का विश्वास पात्र और साहसी गुलाम कौन था? तो कौन हो जाता है भाई? कुतुबुद्दीन ऐबक हो जाता है। क्वेश्चन इस प्रकार से यहां पर बनेंगे MCQ, ठीक है। आगे देखते हैं, नेक्स्ट बढ़ते हैं। कुतुबुद्दीन को सर्वप्रथम अपने प्रमुख प्रतिद्वंदी कौन थे? एल्दोज और क्वाचा।
कुतुबुद्दीन को सर्वप्रथम अपने प्रमुख प्रतिद्वंदी कौन थे? एल्दोज और क्वाचा से निपटना पड़ा। क्यों? क्योंकि मोहम्मद गौरी की हो गई मृत्यु। चार भागों में तुर्की साम्राज्य विभाजित हो चुका था। उसके बाद गौरी की मृत्यु के पश्चात एल्दोज ने अवसर पाकर गजनी पर अधिकार कर लिया। जहां पर मोहम्मद गौरी रहता था उस पर अधिकार किसने किया? एल्दोज ने। ऐबक ने उसे गजनी छोड़ने के लिए बाध्य किया। ऐबक ने फिर क्या किया? उसे गजनी छोड़ने के लिए बाध्य किया, स्वयं गजनी पर अधिकार कर लिया था। अभी तो अधिकार कर लिया, आगे देखो क्या होता है। परंतु गजनी से, गजनी में ऐबक केवल 40 दिन ही ठहर सका। कितने? सिर्फ 40 दिन ही ठहर सका। फिर वहां पर किसने अधिकार कर लिया दोबारा? एल्दोज वहां पर आ गए। ठीक है, अब उस, अब उसने मध्य एशिया की राजनीति से संन्यास ले लिया। कहां से? जो मध्य एशिया की राजधानी थी गजनी जो था, उससे कहां ले लिया भाई? उससे क्या ले लिया? उसने संन्यास ले लिया। ठीक है, एल्दोज को भारत की ओर अग्रसर नहीं होने दिया। अगर कुतुबुद्दीन ऐबक था, गजनी को अगर संभालता तो वह भारत से हाथ धो बैठता। इसीलिए उसने कहा ऐसा करो, गजनी को छोड़ो, भारत को पकड़ लो, है ना, और भारत में एल्दोज को आने मत दो। ठीक है, तो इस प्रकार से यहां पर थोड़ी सी थ्योरी हो जाती है, अच्छी थ्योरी है जो आपकी नॉलेज के लिए बहुत जरूरी है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगर आप सिर्फ थ्योरी देख लोगे, ठीक है, एक बार आराम से पढ़ लोगे, जैसे यहां पर लेक्चर ऐसे चलते रहेंगे, ठीक है, उस प्रकार से आप सिर्फ लेक्चर ही लेक्चर लेते रहोगे तो इतना पता है, अगर आप एग्जाम देने जैसे ही बैठोगे तो सारा के सारा आपके माइंड में क्या हो जाएगा, रिपीट हो जाएगा और आराम से क्वेश्चन का आंसर लगाओगे। ठीक है, आगे देखते हैं नेक्स्ट। अब यहां से स्टार्ट करेंगे। ठीक है, फिर कह रहा है कर दिया ना, भारत की ओर अग्रसर नहीं होने दिया। आगे देखते हैं, इख्तियारुद्दीन खिलजी। अब कौन आ रहे हैं? इख्तियारुद्दीन खिलजी की मृत्यु के पश्चात बंगाल में एक प्रकार की क्या हुई? अराजकता हुई। सॉरी, अब यहां पर किसकी मृत्यु हो रही है? देखो बंगाल में, बंगाल में मृत्यु हुई इख्तियारुद्दीन खिलजी की। किसकी? इख्तियारुद्दीन खिलजी। कहां का शासक था? बंगाल का। अब यहां पर इसकी मृत्यु के पश्चात बंगाल में एक प्रकार की अराजकता और अव्यवस्था फैलती जा रही थी। कैसी? अव्यवस्था फैलती जा रही थी। अन्य शब्दों में दिल्ली से बंगाल का संबंध टूटता जा रहा था। अली मर्दाना खां लखनौती, कौन? अली मर्दाना खां लखनौती में स्वतंत्र शासक के रूप में आचरण करने लगा था। कौन आचरण कर रहा है भाई इस समय? अली मर्दान खां लखनौती। किसके मरने के बाद? इख्तियारुद्दीन खिलजी के मरने के बाद।
स्वतंत्र शासक के रूप में आचरण करने लगा, परंतु शीघ्र ही स्थानीय खिलजी सरदार, कौन? स्थानीय खिलजी जो सरदार होते हैं उसके विरोधी हो गए। किसके विरोधी हो गए? अली मर्दाना खां लखनौती के, क्योंकि इख्तियारुद्दीन खिलजी वहां पर मर चुका है। कहां पर? बंगाल की बात यहां पर हो रही है। उसके बाद स्थानीय खिलजी सरदार उसके विरोधी हो गए और उन्होंने उसे बंदी बनाकर उसके स्थान पर किसे बैठाया? मोहम्मद शेरा के लिए। किसे? मोहम्मद शेरा को गद्दी पर बैठा दिया। बंगाल की गद्दी पे अब कौन बैठा? मोहम्मद शेरा बैठ चुका है तथा अली मर्दाना खान लखनौती को बंदी बना लिया गया है। इसी प्रकार, इसी प्रकार हो चाहिए, इसी प्रकार अली मर्दाना खां कैद से भागकर दिल्ली ऐबक के पास पहुंचा। कहां पहुंच गया भाई? जो हो जाता है अली मर्दाना खां जिसको कैद कर लिया गया था, वो किसी प्रकार भागकर कहां पहुंचा? दिल्ली। कहां? भारत में शासक उस समय कौन कर रहा था? कुतुबुद्दीन ऐबक कर रहा था। तो वहां से छूट कर कैद से कहां पहुंचा? ऐबक के पास पहुंचा और उससे बंगाल के मामले में हस्तक्षेप करने की प्रार्थना की। कुतुबुद्दीन ऐबक के प्रतिनिधि देखो कैमाज समी के प्रयासों के परिणाम स्वरूप खिलजियों ने ऐबक की अधीनता स्वीकार कर ली। ठीक है, आगे देखते हैं, कर ली। ऐबक ने क्वाचा के साथ उलझने के बजाय, ऐबक ने क्वाचा, जो क्वाचा था, ऐबक ने क्वाचा के साथ उलझने के बजाय उसे वैवाहिक संबंध जोड़ना उचित समझा। जो क्वाचा वहां पर था उससे वैवाहिक संबंध, वैवाहिक संबंध जोड़ना क्या समझा उसने? उचित समझा। उसने अपनी बहन का विवाह किससे करवाया? क्वाचा से करवाया। देखो यहां पर राजनीति हो रही है, है ना? यहां पर क्या हो रही है? राजनीति हो रही है कि बहन का विवाह किससे करवा दिया? क्वाचा के साथ करा दिया। इस प्रकार क्वाचा को पारिवारिक नियंत्रण में ले लिया। हो गया ना, राज्य अपना हो गया, बिल्कुल। आगे देखो, कुतुबुद्दीन ऐबक का अधिकांश समय उत्तर पश्चिम तथा बंगाल की राजनीति में ही इतना उलझा रहा कि उसने कि उसे राजपूतों के विरुद्ध शक्तिशाली ढंग से कार्यवाही करने का अवसर ही नहीं मिला। मतलब जो कुतुबुद्दीन ऐबक हो जाता है उसने राजपूतों की तरफ ज्यादा फोकस नहीं दिया, ठीक है, उसे समय ही नहीं मिला, क्योंकि उसमें कहा उत्तर पश्चिमी भारत जो था उस पर तथा बंगाल की राजनीति में ही वह उलझा रहा। जो क्वाचा था बंगाल का, उससे अपनी बहन की शादी करा दी, बस यहीं पर उलझे पड़े हैं। ठीक है, अब बढ़ते हैं आगे।
अब बात करते हैं एक सफल और योग्य सेनापति के रूप में कौन? कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन की यहां पर अब यहां पर बताई जा रही हैं कि वे किस किस योग्य थे, ठीक है। तो कह सकते हैं पहली हमारी जो हेडिंग हो जाती है वो हो जाती है एक सफल और योग्य सेनापति के रूप में कुतुबुद्दीन ऐबक। तो कुतुबुद्दीन ऐबक एक महान एवं सफल सेना नायक था। मोहम्मद गौरी की अधिकांश युद्ध सफलताओं में उसका ही प्रमुख योगदान रहा था। उसने अद्भुत अद्भुत रणकुशलता, साहस और कूटनीति द्वारा विद्रोही राजपूतों, चौहानों, गढ़वालों, परमालों एवं चंदेलों के विरुद्ध बार बार सैनिक अभियान पर अजमेर, दिल्ली, रणथंभौर, कन्नौज, बनारस, अवध तक के इलाकों को क्वाचा और इस्लामी सार्वभौमिकता स्थापित की, सॉरी कुचला और इस्लामी सार्वभौमिकता स्थापित की थी। यहां यहां फिर रखा है गौरी प्राय प्रत्येक बड़े युद्ध के बाद गजनी चला जाता था, तब उसकी जो अनुपस्थिति होती थी में ऐबक ही वीरता, साहस और धैर्य के साथ उसके द्वारा विजित प्रदेशों की रक्षा करता था और अधूरी विजयों को पूरा करता था, है ना। बिल्कुल आराम से यहां लिख सकते हो एक सफल और योग्य सेनापति के रूप में, जो ऊपर हमने अच्छी प्रकार से अगर आपने पढ़ा होगा, अच्छी प्रकार से समझा होगा तो इसे बिल्कुल आराम से लिख सकते थे, है ना। थोड़ा सा है यहां पर, ये तो लिख सकते हो आराम से। कैसे? रण कुशलता, साहस, कूटनीति एवं विद्रोही, ठीक है, राजपूतों, चौहानों, चंदेलों, परमालों और चंदेलों के विरुद्ध बार बार सैनिक अभियान करते थे वे, ठीक है। और जब वह चला जाता था गजनी, ठीक है, तो उसमें क्या करता था, जो विजित प्रदेश थे उनकी रक्षा करता था कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है। आगे देखते हैं जो अविजित प्रदेश थे उनको पूरा करता था विजित करने में। आगे बढ़ते हैं, सेकंड वाली हेडिंग हमारी हो जाती है, वो हो जाती है कुशल राजनीतिक। कुशल राजनीतिक, अभी राजनीति की ना की, अपनी बहन की साथ किससे करवा दी, क्वाचा से। देखते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक मात्र योद्धा ही नहीं वरन एक कुशल राजनीतिज्ञ भी था। सिंहासन पर आसीन होने से पूर्व उसने जिस वैवाहिक नीति को अपनाया वह उसकी कूटनीति का प्रबल प्रबल प्रमाण है। उसने अपनी बहन का विवाह नसरुद्दीन क्वाचा से, बहन का भी किस करवाया था, क्वाचा से, एवं पुत्री का विवाह इल्तुतमिश से और स्वयं अपना विवाह एलदोज की पुत्री के साथ किया था। जाल फैला दिया सब में, है ना, राजनीति कर दी यहां पर। बहन का विवाह तो करवा दिया किसने, क्वाचा से, पुत्री का विवाह करवाया इल्तुतमिश से तथा स्वयं का विवाह किया एलदोज की पुत्री से, है ना। सब तरफ क्या कर लिया, अपना ही साम्राज्य फैला लिया कि भाई सब रिश्तेदार हैं, अपना ही अपना ही साम्राज्य है। फिर देखा है इन विवाहों ने उसके पक्ष को पूर्व की अपेक्षा अधिक दृढ़ कर दिया। जब सब लोग इकट्ठे हो गए तो क्या हो गए, शक्तिशाली हो गए। फिर इसके अतिरिक्त जब उसने देखा कि गजनी की राजनीति राजनीति में अधिक उलझन से भारत में उसके लिए खतरा उत्पन्न हो सकता है, किसकी? गजनी की राजनीति से, जो गजनी प्रदेश है उसकी राजनीति से अधिक उलझन से भारत में क्या हो सकता है, खतरा उत्पन्न हो सकता है, तो उसने गजनी की राजनीति से संन्यास ले लिया, है ना, गजनी की राजनीति फिर छोड़ दी। आगे देखते हैं, ये राजनीति कुशल राजनीतिक, ठीक है। नेक्स्ट हेडिंग की बात करते हैं। नेक्स्ट हेडिंग हमारी हो जाती है न्यायप्रिय शासन। न्यायप्रिय शासक कुतुबुद्दीन क्या था? एक न्यायप्रिय शासक भी था। कैसे था इसको देखते हैं। कुतुबुद्दीन ऐबक एक न्यायप्रिय शासक था। वह यथासंभव किसी के साथ पक्षपात नहीं करता था। हसन निजामी ने कहा है वह न्याय के साथ राज्य करता था और उसकी प्रजा खुशी थी, सुखी थी। खुशी या सुखी बात एक ही है। उसकी प्रजा क्या थी? सुखी थी। सिर्फ मुसलमान सुखी थे, हिंदू को तो वो चाहता ही नहीं था, ठीक है। आगे देखते हैं। उसके शासनकाल में मेमना और भेड़िया एक ही तालाब में पानी पिया करते थे, मतलब जो इसके हैं वो पिया करते थे, ठीक है। उसने राहगीरों को लूटने वाले डाकुओं का समापन कर दिया था। जो राहगिरी में लूट लेते हैं उनका समापन किया था, तो इसलिए क्या होते हैं, न्यायप्रिय शासन कहलाते हैं, सिर्फ मुसलमानों के लिए। आगे देखते हैं। नेक्स्ट रखा है चौथा, उदार शासक था। क्या था भैया? एक उदार शासक था। ऐबक बड़ा परोपकारी और दानी था। वह दीन दुखियों को उदारता पूर्वक देखा करता था, दान दिया करता था, देखा करता था। इस कारण ही उसे लाख बख्श कहा जाता था। अब यहां से एक हेडिंग MCQ क्वेश्चन बनेगा, MCQ क्वेश्चन बनेगा, कौन सा? लाख बख्श किसे कहा जाता था? तो लाख बख्श कुतुबुद्दीन ऐबक को ही कहा जाता था। MCQ क्वेश्चन बन सकता है। फिर रखा है तुम्हारा फरिश्ता उसके विषय में लिखता है, वह सारे पूर्व में अपनी उदारता के लिए प्रसिद्ध था, उसके कारण उसे लाख बख्श का उपनाम दिया गया था, है ना। लाख बख्श का उपनाम मिला था। आज भी भारत में जब किसी व्यक्ति को उदारता की प्रशंसा की जाती है तो कहा जाता है यह कुतुबुद्दीन ऐबक के समान उदार है। इस प्रकार से लिख सकते हो आप बनाकर इसे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। पांचवी हमारी हेडिंग हो जाती है कौन सा? साहित्यिक और कला प्रेमी। ये साहित्यिक और कला प्रेमी भी था, तो इसको देखते हैं। वीर सेना नायक, कुशल योद्धा और सफल कूटनीतिज्ञ होने के साथ साथ कुतुबुद्दीन ऐबक को साहसी साहित्य और कला में भी विशेष अभिरुचि थी। उसने ख्वाजा हसन निजामी और फकीरुद्दीन जैसे प्रतिभाशाली विद्वानों को अपने यहां संरक्षण प्रदान कर रखा था। अब इनके नाम आप याद कर सकते हो, हसन निजामी और फकीरुद्दीन जैसे प्रभावशाली विद्वानों को उसने अपने यहां संरक्षण प्रदान कर रखा था। उसने स्थापत्य कला की भी उपेक्षा नहीं की, स्थापत्य कला की भी उपेक्षा नहीं की। दिल्ली में उसने एक मस्जिद बनवाई तथा कुतुब मीनार का निर्माण आरंभ किया। अब यहां पर क्वेश्चन बहुत बनता है कि कुतुब मीनार का निर्माण किसने करवाया था, तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था। इसको पूरा किसने करवाया था, क्योंकि अधूरा था, तो इसको पूरा किसने करवाया था? पूरा करवाया था इल्तुतमिश ने। ठीक है, दोनों का आपको याद रखना है। इल्तुतमिश कौन था, इसकी पुत्री का विवाह किससे हुआ था? इल्तुतमिश से हुआ था। ठीक है, तो इस कह सकते हैं इसके दामाद ने ही क्या करवाया था, कुतुब मीनार का निर्माण पूरा करवाया था। जैसे बनवाना स्टार्ट तो किया था किसने, कुतुबुद्दीन ऐबक ने, मगर उसका निर्माण कौन करवाएगा, उसका दामाद मतलब इल्तुतमिश। ठीक है, उसने क्या करवाया था, कुतुब मीनार का निर्माण पूरा करवाया था। उसने हिंदू मंदिरों को तोड़कर एक अढ़ाई दिन का झोपड़ा नामक मस्जिद बनवाई थी, है ना, बिल्कुल। तो उदारवादी सिर्फ मुसलमानों के लिए ही था, वो हम आगे सब कुछ देखने वाले हैं। कुतुबुद्दीन ऐबक की दुर्बलताएं, इसकी दुर्बलताएं भी थी, कौन कौन सी थी उसको देख लेते हैं। उपयुक्त गुणों के होते हुए ऐबक में अनेक दुर्बलताएं थी। अपने उसने अपने पूर्वजों मुस्लिम आक्रमणकारियों के साथ हिंदुओं पर अत्यधिक अत्याचार किए। कम अजमेर, दिल्ली, बनारस, कन्नौज आदि जहां कहीं भी वह एक एक आक्रमणी का आक्रमणकारी के रूप में गया, उसने वहां के मंदिरों को तोड़ा और उसने स्थान पर क्या बनवाई दिए, भाई मस्जिदों का निर्माण करवा दिया। धर्म के उत्साह में उसने लाखों हिंदुओं को तलवार के घाट उतार दिया। उसने जो कुछ भी दान, उदारता और न्यायप्रियता थी वह केवल मुसलमानों के लिए ही थी, हिंदुओं के प्रति सिर्फ क्रूर था, है ना। यहां पर सब कुछ दे रखा है देखो। तो अब यह है, जब आप ये एक बार देख लोगे तो आपके माइंड में सारा के सारा फीड हो जाएगा। आगे देखते हैं, दूसरे ऐबक दूसरे ऐबक में वीरता, साहस के गुण तो थे, परंतु उसमें रचनात्मक प्रतिभा नहीं थी। न्याय, प्रशासन और कानून के क्षेत्र में उसने कोई उल्लेखनीय कार्य नहीं किया। सीधी बात है ना। उसने किसमें, ना न्याय में, ना प्रशासन में और ना ही कानून में कोई उल्लेखनीय कार्य किया था। मतलब इसने सिर्फ क्रूरता ही दिखाई थी, बाकी कुछ नहीं किया था। ठीक है, आगे देखते हैं, मृत्यु की बात करते हैं।
सन 1210 में लाहौर में, सॉरी यहां पर यहां पर क्वेश्चन बनेगा, यहां पर क्वेश्चन बनेगा है, रुकते हैं, ठीक है, इसलिए सॉरी कह रहा हूं, यहां रुकते हैं। क्वेश्चन बनता है कि कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु कहां हुई थी? तो भाई हुई कहां थी? जहां पर उसका राजाभिषेक हुआ था, ठीक है, जहां उसका राजाभिषेक हुआ था वहीं पर क्या हुई थी? कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु हुई थी। कहां पर? लाहौर में। क्या खेलते हुए? पोलो खेलते हुए। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पोलो खेलते हुए कुतुबुद्दीन ऐबक की घोड़े से गिरकर क्या हो गई थी? मृत्यु हो गई। ऐबक का अधिकांश राज्यकाल वैदेशिक झगड़ों को सुलझाने में व्यतीत हुआ, अतः वह रचनात्मक और प्रशासनिक कार्यों की ओर अपना अधिक समय तथा ध्यान नहीं लगा सका। इस पर भी उसने भारत में मुसलमानों साम्राज्य की प्रथम बार दृढ़ता से नींव डाली। वह वास्तव में भारत में तुर्क सल्तनत का निर्माता और संस्थापक था। ठीक है, सबसे पहले कुतुबुद्दीन ऐबक ही आया था, है ना। तो इस प्रकार से कह सकते हैं कि मुस्लिम साम्राज्य की प्रथम बार दृढ़ता से नींव किसने डाली थी? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने ही डाली थी। वह वास्तव में भारत में तुर्की सल्तनत का निर्माता और संस्थापक कहा जाता है, इसीलिए कुतुबुद्दीन ऐबक के लिए। ठीक है, तो यहां पर हमारा क्वेश्चन जो होता है फर्स्ट हो जाता है समाप्त। ठीक है, अच्छे प्रकार से हमने देख लिया, इसको डिस्कस किया। अब इतना हमें पता है, अगर आप के एग्जाम में यह क्वेश्चन आ जाता है तो आप बिल्कुल इसका धुआं उड़ा के आओगे। ठीक है, धुआं उड़ा के आना है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, दबाकर करना है सभी के लिए। ठीक है, तो फ्रेंड्स जय हिंद, जय भारत।